हर व्यक्ति चाहता है कि वह जिस कार्य से यात्रा पर जा रहा है उस कार्य में उसे सफलता मिले। उसका कार्य घरेलू कार्य हो सकता है, वह कोई व्यापारिक कार्य से जा सकता है या सगाई संबंध आदि के लिए प्रस्थान कर सकता है अथवा अन्य किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए जा सकता है। तो ऐसी स्थिति में कि उसे उस कार्य में सफलता मिले, हालांकि कई फैक्टर्स, कई कारक, कई तत्व इसमें कार्य करते हैं, लेकिन उनमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर जो है वह है जिस दिशा में वह व्यक्ति यात्रा पर जा रहा है उस दिशा में दिशाशूल की स्थिति क्या है, क्या वह लाभप्रद है या नहीं है, क्या उसका कार्य सफल होने की संभावना रहेगी या नहीं रहेगी। तो यहाँ मैं आपको आज उत्तर दिशा में यात्रा के संबंध में दिशाशूल की जानकारी देने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप ध्यान से इसे सुनेंगे और एक कागज पर इसे लिखकर बार-बार समझने की कोशिश भी करेंगे। आपसे मेरा यही कहना है कि यदि मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, अवश्य करें, शेयर करें। यदि आपके अपने कोई विचार है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट, अपने विचार बहुत बहुत अच्छे तरीके से लिखे, बताएं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालों का जवाब दे सकूं। अपन अपने मुद्दे पर आते हैं और वह यह है कि जहां व्यक्ति रह रहा है, जैसे मान लो कि कोई व्यक्ति जयपुर राजस्थान में रह रहा है, तो वहां से उसे इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि जयपुर से उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम इन दिशाओं में कौन-कौन से शहर आ रहे हैं। क्योंकि जब वह यात्रा करेगा तो अभी जैसे मैं उत्तर दिशा की यात्रा के बारे में बताने जा रहा हूं, तो उसे उस शहर यानी कि जयपुर से उत्तर में जो शहर या गांव आ रहे हैं उसके लिए जानकारी होनी चाहिए। यदि वह उत्तर दिशा में यात्रा करने जा रहा है और दिन मंगलवार है, बुधवार है या शनिवार है, सोमवार है, चार वार बता रहा हूं मैं, मंगल, बुध, शनि और सोम, इन चार वारों के होने पर उसे उत्तर दिशा की यात्रा को टाल देना चाहिए, नहीं करनी चाहिए। संभावना रहती है कि जिस कार्य से वह जा रहा है वह कार्य उसका सफल नहीं होगा। तो फिर उसे कब जाना चाहिए, कौन से वार को जाना चाहिए कि उसकी यात्रा सफल हो, उसे अपने कार्य में सफलता मिले। जो वार सप्ताह के छुट गए हैं, अर्थात शुक्रवार को, रविवार को, गुरुवार को यदि वह उत्तर दिशा की यात्रा करता है तो ऐसी पॉसिबिलिटी रहती है, ऐसी संभावना है कि उसकी यात्रा सफल होगी, उसे कार्य में सफलता मिलेगी। यहाँ मैं आपको यह जानकारी दे दूं कि देखिए, मैं बड़ा स्पष्ट विचारों का इंसान हूं। इंसान को ढाक के तीन पात यह भी नहीं रखना चाहिए।
लकीर का फकीर भी नहीं होना चाहिए। <clears throat> अर्थात यह एक कारक है। हो सकता है उस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग हो या और कोई बात हो, और ऐसी स्थिति में जिन दिनों में यात्रा निषेध बताई है उन दिनों की यात्रा आपकी सफल हो जाए। केवल एक कारक दिशाशूल का वास कौन से दिन किधर रहेगा उसे ध्यान में रखते हुए आपको मैंने यह जानकारी दी है कि दिशाशूल का वास सोमवार सॉरी मंगलवार, बुधवार को नॉर्थ में ही रहता है, तो सामने हो गया। शनिवार और सोमवार को पूरब में रहता है, दाहिने हो गया। सामने और दाहिने जब दिशाशूल होता है तो वह अच्छा नहीं माना जाता। बाएं शुक्रवार और रविवार को दिशाशूल की स्थिति रहती है और पीछे गुरुवार को दिशाशूल की स्थिति रहती है। ये दोनों स्थितियां उत्तर दिशा की यात्रा में लाभदायक रहती है। इसलिए इन तीन दिनों में उत्तर दिशा की यात्रा सुखद और सफल मानी जाती है। मुझे उम्मीद है कि उत्तर दिशा की यात्रा किस दिन करनी चाहिए, किस दिन नहीं करनी चाहिए, दिशा शूल के आधार पर आपको समझ में आया होगा। यदि आप इन बातों में यदि रुचि रखते हैं, मानते हैं, तो आप जरूर इन्हें ध्यान रखने की कोशिश करें। परमात्मा आपको सदा सुखी रखे, हर कार्य में आपको सफलता मिले, यही मेरी कामना है। जय श्री कृष्ण।